बाई और बेनों नमस्कार युवाँ आप सब को नमस्कार आज हिंदुस्तान के सामने एक बहुत बड़ा सवाल है कोविट का समय है सवाल ये है कि बांगले देश की एकॉनमी हिंदुस्तान की एकॉनमी से आगे कैसे निकल गए समय होता था कि हिंदुस्तान दुन्या की सबसे हाई परफॉर्मिंग एकॉनमी होता थी सरकार कहती है कारण कोविट है मगर अगर कारण कोविट है कोविट तो बांगला देश में भी है कोविट तो बाकी दुन्या में भी है तो फिर अगर कारण कोविड है तो हिंदुस्तान पीछे कैसे रह गया भाई और बहनों कारण कोविड नहीं है कारण नोट बंदी है कारण GST है चार साल पहले नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान के अर्द्वेवास्ता पर आकरबन शुरू किया आपके पैर पर कुलहारी मारें किसानों, मजदूरों, छोटे दुकानदारों को जबर्दस चोट मारें मनमोहन सिंग जी ने कहा कि अर्द्वेवस्ता को 2% नुक्सान होने वाला है और वो ही हमें दिखने को मिला पधानमंत्री जी ने कहा काले धन के खिलाफ लड़ाए मगर काले धन के खिलाफ लड़ाए नहीं थे ये जूप था आकरबन आप पे हो रहा था आपके पैसे को आपसे छीन कर नरेंद्र मोदी अपने चुन हुए 2-3 उद्योगपती मित्रों को देना चाहते आप लाइन में खड़े हुए उस लाइन में नरेंद्र मोदी जी के बड़े बड़े उद्योगपती मित्र नहीं थे आपने अपना पैसा बैंक में डाला और बैंक से नरेंद्र मोदी जी ने आपका पैसा अपने मित्रों को दे दिया उनका कर्जा मार किया, तीन लाख पचास हजार करोड उपया, उनका कर्जा मार किया, उसके बाद दरेंद्र मोदी जी ने गलत GST लाग किया, रास्ता साफ किया, छोटे दुकानदारों को, मिडल साइज बिजनस वालों को, स्मॉल बिजनस वालों को खतम कर दिया, रास्ता कि के लिए साफ किया फिर से अपने चुनए हुए तीन चार उद्योपदी में दूपे लिए और अब ये तीन नए कानून नरेंद्र मोदी जी लाए हैं किसानों को खतम करने के कानून है किसानों की खेत को उनके हातों से चीनने के कारून है भाई और बहनों हम सब को मिलकर लड़ना पड़ेगा नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान की जो प्राइड हुआ करती थी हिंदुस्तान की जो शान होती थी हमारी अर्द्विवस्ता उसको नश्ट कर दिया है एक साथ मिलकर हमें हिंदुस्तान को फि प्रिवाद